हेलो किड्स तो ये है हमारी ईवीएस की बुक और इसका पेज नंबर है फोर पेज नंबर फोर इसमें kitchen की फ़ोटो दी है। इसमें दिखाया हुआ है कि kitchen में क्या क्या होता है। तो एक बार पिक्चर रीडिंग कर ले। सबसे पहले फ्रिज, जिसे हम रेफ्रिजरेटर भी बोलते हैं। Refrigerator, fridge. Toaster, ma'am ने आपको दिखाया था। टोस्टर, इसमें हम ब्रेड के जो पीस होते हैं उसे टोस्ट करते हैं। टोस्ट करना किसे कहते हैं बच्चों? जब ब्रेड का पीस गर्म होके हल्का सा ब्राउन हो जाता है, क्रिस्प हो जाता है, कुरकुरा, उसे टोस्ट करना कहते हैं। हम उस, अगर आपके पास में टोस्टर नहीं है तो आप ब्रेड को गैस पे भी टोस्ट कर सकते हो। This is a gas stove. याद है ना मैम ने क्या बोला था? You should stay away from gas stove. Gas stove के आसपास खेलना नहीं कभी kitchen में। Kitchen में तो आपको खेलना ही नहीं है, ठीक है? Kitchen एक बहुत ही काम की जगह होती है, खेलने की जगह नहीं होती बच्चों, ठीक है? So this is a gas stove. And what is this? This is a cooker, pressure cooker. इसमें मम्मी दाल चावल ये सब बनाती है, राइट? और ये क्या है? स्पून्स। ये स्पून्स हैं। ये एक स्पून्स का स्टैंड है जिसमें स्पून्स डाले हुए हैं। Okay, and what is this? It is a mixer. इसमें मम्मी तरह तरह के मसाले पीसती है, राइट? जूस निकालती है। So this is a mixer. ये है नाइफ, यानी कि चाकू। ये बहुत शार्प ऑब्जेक्ट होता है बच्चों। So never take a knife in your hand. कभी भी चाकू अपने हाथ में नहीं पकड़ना, क्योंकि ये बहुत ही शार्प होता है। It can cut your finger. आप, आपकी जो उंगली है वो कट हो सकती है इससे। And what is this? This is gas cylinder. ये जो है एक पाइप से गैस स्टोव से कनेक्टेड होता है। इसमें से गैस निकल के इस गैस स्टोव में जाती है, ठीक है? This is a gas cylinder. And what is this? It is a very important thing, dustbin. आप क्या करते हो? आपके पास में जो भी कूड़ा करकट होता है, क्या आप घर में इधर उधर फेंक देते हो? टॉफी खाते हो, चॉकलेट खाते हो, कोई चिप्स वगैरह खाते हो, तो क्या करते हो? ऐसी टेबल पर ही छोड़ देते हो उसका packet? No, you should not do that. हमें हमेशा खाने के बाद जो भी कूड़ा है, जो भी कचरा है, डस्टबिन में ही फेंकना चाहिए। Okay, always use dustbin in your house.
देखो, यहाँ पे कैबिनेट्स भी हैं छोटी छोटी अलमारियाँ बनी हुई हैं, जिसके अंदर मम्मी किचन का सारा सामान रखती है राइट सी ग्लासेस ग्लास पड़े हैं यहाँ पर ग्लासेस फॉर्क हम फॉर्क यूज़ करते हैं चाउमिन या नूडल्स इस तरह की चीज़ खाने के लिए we use fork ball कटोरा या कटोरी bowl what are these these are plates ये एक प्लेट का स्टैंड है या फिर प्लेट का रैक है, उस पे प्लेट्स धोकर रखी गई हैं ताकि इसका सारा पानी निकल जाए और ये सूख जाए। Plates. This is water filter. Ma'am ने बताया था ना, जितनी भी ज़बरदस्त प्यास लगी हो, जितनी भी ज़ोर से प्यास लगी हो, कभी भी नल से निकालकर पानी डायरेक्टली नहीं पीना, हमेशा फ़िल्टर करके ही पानी पीना है। ये फ़िल्टर करके जो पानी निकलता है, वही पानी पीना होता है because it is safe हमारे लिए वो प्योर होता है। ये है किचन का सिंक। यहाँ पे टैप लगे हुए हैं, देखो, नल लगे हुए हैं और ये सिंक है। हम जो भी जूठे बर्तन होते हैं वो सिंक में रखते हैं, राइट? सो ये था हमारा किचन। अब हम आपसे, अब मैं आपको दिखाऊँगी हमारा Dining table, okay? सो ये है हमारा dining table. This is on page six. आपकी ईवीएस बुक में पेज सिक्स में ये Dining table बना हुआ है। लुक ओवर here, यहाँ पे देखो सब बच्चे मिलकर बैठ के कितने अच्छे से खाना खा रहे हैं। हाँ, उन्होंने मोबाइल नहीं पकड़ा हुआ है अपने हाथ में। They are not watching mobile and still they are so happy. See, all the children are smiling, laughing. क्यों? क्योंकि वो आपस में बात कर रहे हैं। They are talking to each other. हाँ, तो बच्चों, खाना खाने के समय में you should not watch mobile और टीवी, you should talk. खाना खाने के समय में हमें टीवी या मोबाइल नहीं देखना चाहिए, हमें आपस में बातें करनी चाहिए। बातें करते हुए खाना कब खत्म हो जाता है पता ही नहीं चलता और हम इतना हँसते हैं, हमें नई नई चीज़ें पता चलती हैं जब हम खाना खाने के समय अपने मम्मी पापा, अपने भाई बहन के साथ में खूब सारी बातें करते हैं। हम्म और देखो टेबल कितने अच्छे से, कितना क्लीनली लेआउट है, है ना? खाने पीने का सामान बीच में रखा हुआ है और सबके सामने में प्लेट्स, फॉर्क, नाइफ, स्पून, ग्लासेस सब अच्छे से कितना नीट, कितना क्लीनली रखा हुआ है, है ना? तो हम देखें कि क्या-क्या चीजें Dining Table पे रखी जाती हैं। टेबल मैट, टेबल मैट जहाँ हमारी चेयर होती है, चेयर के ठीक सामने में टेबल मैट बिछाया जाता है ताकि जो भी खाना है वो अगर खाते-खाते हमारे मुंह से या हमारे स्पून से, हमारे चम्मच से गिर जाए या हमारे हाथ से गिर जाए तो वो टेबल मैट के ऊपर गिरे, वो टेबल क्लॉथ को गंदा नहीं करे, इसलिए टेबल मैट बिछाते हैं। टेबल मैट के अलावा और क्या होता है? स्पून, चम्मच, फॉर्क, कांटा, नाइफ, छुरी या यानी कि चाकू, glass, plate, bowl and napkin. तो ये सारी चीजें हमारे Dining Table पर रखी जाती हैं खाना खाने के समय। I hope बच्चों कि जब आपकी मम्मी खाना बना देती है और आप लोग और आप लोग खाना खाने के समय Dining Table पे बैठते हो तो I hope कि आप लोग आपकी मम्मी पापा की हेल्प करते हो। जब मम्मी किचन में खाना बना रही होती है और आपके दादा दादी या आपके पापा बैठ के खाना खाने लगते हैं तो you should always help your mother in the kitchen. Mummy bar bar kitchen से बाहर आएगी गरम गरम रोटी देने, फिर किचन में भागेगी, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको एक प्लेट लेके मम्मी के पास में तैयार रहना चाहिए। You should stand next to your mother. Mummy जैसे जैसे रोटी बना के आपको प्लेट में देते जाए, जो भी खाना खा रहा है आप उसे गरम गरम रोटी किचन से लाके सर्व करते जाओ। It will be a big help to your mother. इस तरह से छोटे छोटे काम करके आप अपनी मम्मी की बहुत बड़ी हेल्प कर सकते हो। ओके बच्चों, so be nice and be kind. Okay, take care and do the picture reading and send the video to me. You take care. Bye bye.